हेलो बच्चों, आज मैं आपको आपकी व्याकरण पाठ्य पुस्तक का पाठ अठारहवां पढ़ाने जा रही हूँ। पाठ है आपका है नहीं है। हमें वाक्यों में है और नहीं है का यूज़ करना है, है ना। बच्चों क्या होता है कि हम है का और नहीं का यूज़ कब करते हैं? जब कोई चीज़ हमको अच्छी लगती है ना, तो हम वहाँ पर है का यूज़ करते हैं। जैसे मुझे आइसक्रीम अच्छी लगती है और जो चीज़ हमें अच्छी नहीं लगती है उसके साथ हम नहीं का यूज़ करते हैं कि मुझे आइसक्रीम नहीं अच्छी लगती है, है ना। तो जो अच्छा लगता है उसके लिए है का यूज़ करेंगे, जो अच्छा नहीं लगता है उसके लिए नहीं है का यूज़ करेंगे। चलिए एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। नीचे दिए गए वाक्य पढ़ो, उन्हीं की तरह नहीं लगाकर वाक्य बनाओ। एक साइड लिखे हुए हैं आपके है में और एक साइड लिखे हैं नहीं में। पहला है आपका, मेरी बहन स्कूल जाती है, मेरी बहन स्कूल नहीं जाती। मैं झूठ बोलता हूँ, मैं झूठ नहीं बोलता हूँ। हम घूमने जाते हैं, हम घूमने नहीं जाते हैं। चिड़िया दाना चुगती है, चिड़िया दाना नहीं चुगती है। तोते ने हरी मिर्च खाई, तोते ने हरी मिर्च नहीं खाई। अब इसके नीचे देखिए, ये जो सेंटेंस दिए गए हैं इसमें लास्ट में है का यूज़ किया हुआ है, लगता है। हमको यहाँ पर है नहीं यूज़ करना है। जैसे मैं, मुझे दूध अच्छा लगता है, मुझे दूध अच्छा नहीं लगता। मुझे आम अच्छा लगता है, मुझे आम अच्छा नहीं लगता। मुझे आइसक्रीम अच्छी लगती है, मुझे आइसक्रीम अच्छी नहीं लगती। मुझे शरबत अच्छा लगता है, मुझे शरबत अच्छा नहीं लगता। बच्चों सिंपल सा है, इसमें केवल आपको वाक्य बनाते समय नहीं का यूज़ करना है। अब मान लीजिए ऐसे दिया हुआ है, मुझे आइसक्रीम अच्छी नहीं लगती। अब आप इसे कहेंगे कि आप इसे है में बदलिए, तो क्या करेंगे, इस वाले को ऊपर वाले में कन्वर्ट कर देंगे। मुझे आइसक्रीम अच्छी लगती है, सिंपल सी बात है, नहीं हटा के है लिख देंगे। अब नेक्स्ट देखिए अपनी क्या है एक्सरसाइज। यहाँ लिखो आपको क्या खाना पसंद है और क्या खाना पसंद नहीं है। यहाँ पर लिखेंगे जो पसंद है और यहाँ पर लिखेंगे जो पसंद नहीं है। अब यहाँ पर तो मैंने अपनी मनपसंद चीज़ लिख दी है और जो मैं नहीं खाती हूँ वो लिख दिया है। और ऐसा नहीं है कभी-कभी मैं खा लेती हूँ, क्योंकि सब चीज़ खानी चाहिए। फर्स्ट देखिए आइसक्रीम, केक, दाल चावल लिखा है मैंने, और पसंद नहीं है करेला, भिंडी, परवल। अगर आपको कुछ और अच्छा लगता है या और अच्छा नहीं लगता, इसके प्लेस पे लिख सकते हैं। मतलब ज़रूरी नहीं है कि आप यही लिखें, इसके प्लेस पे, इसके स्थान पर जो आपको पसंद है और जो आपको पसंद नहीं है वो लिख सकते हैं। ओके, आप अपने अकॉर्डिंग इसको कर सकते हैं। आई होप आपको ये इतना जो भी पढ़ाया है वो समझ में आया होगा। अपना ध्यान रखिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए और अच्छा अच्छा काम कीजिए। Okay, bye.